जोहार, नमस्कार, आदाब। मेरा नाम अपराजिता पांडे है, आप देख रहे हैं Hazaribagh Updates. फिलहाल जो शख्सियत हमारे साथ बैठे हैं, इन्होंने तीन कारपेंटर से शुरुआत करी एल्डर कंपनी की दिल्ली के तिलक नगर से, और आज जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, डीलर डिस्ट्रीब्यूटर्स 500 अबव हैं। थर्टी सेवेंथ जो फ्रेंचाइजी ब्रांच खुला है वो हजारीबाग जिले में खुला है। तो सबसे पहले तो सर बहुत बहुत स्वागत है Hazaribagh Updates में आपका।
धन्यवाद आपका और सारी टीम का यहाँ की कि आपने हमें हज़ारीबाग में मौका दिया सेवा करने का।
एल्डर कंपनी की शुरुआत और इसके बारे में जो विस्तार से बात है हम लोग बाद में करेंगे। पहले ये बताएँ कि एल्डर कंपनी की जो शुरुआत आपने करी, कहाँ से दिमाग में ये चीज़ आया? क्योंकि इसका जो लुक होता है, लुक वाइज Furniture जो है एल्डर का, सारे ही बिल्कुल अलग होते हैं और भी सुविधाएं बहुत सारी मुहैया होती हैं कि भाई कलर नहीं पसंद आ रहा वो भी चेंज करवा देते हैं, एल शेप में साइजेस नहीं पसंद आ रहे, स्ट्रक्चर पसंद नहीं आ रहे वो भी चेंज करा देते हैं। कैसे आया ये एक एक बारीकियां जो आप जान रहे हैं लोगों के बारे में, कस्टमर्स के बारे में?
पहले हम जब 94 में हमने जब शुरू किया तो हमारे बारीकियाँ तभी आ गई थी दो साल में। हर कस्टमर की सुनते थे, उसको बड़ा चाहिए, छोटा चाहिए, ये कलर चाहिए। तो तब हम रिटेल हम हम दुकान पे सप्लाई किया करते थे और उनकी सारों की सुनते थे।
हाँ, हाँ। ओके।
तो हमें तीन साल में इतना कुछ पता लग गया कि कस्टमर चॉइस क्या होती है और जैसे काम बढ़ रहा था हम उनको फुलफिल नहीं कर पा रहे थे। तो फिर हमारा ये प्लान हुआ कि हम इसको पूरा लार्ज स्केल में लेके जाएं और नॉकडाउन में, क्योंकि ज़्यादा बनाएंगे तो ज़्यादा जगह चाहिए, तो उसको नॉकडाउन का आइडिया लगाया।
हम्म, हम्म,
फिर चाइना के देखने गए हम कि नॉकडाउन कैसे चलता है, लेकिन हमने उनकी कोई भी जो उनकी असेंबली थी नहीं मानी और वो हमने अपने इंडियन स्टाइल को ही माना।
हम्म,
इंडियन मेंटेलिटी और मजबूती, इंडियन Furniture जो बेड खरीदता है वो मजबूत चाहता है, वो बेड दो साल बाद बदलना नहीं चाहता। वो कहता है मेरा बेड बीस साल चलना चाहिए। आप भी घर में अगर अपने बोर्ड लाएंगे तो आप बढ़िया ही लाएंगे कि मेरे को I S I माँ की बोर्ड चाहिए, बढ़िया चाहिए। तो उसको सारे को ध्यान में रखते हुए हमने ये सारा माल बनाया और हमें को हमारे को आज तक, तब से लेके आज तक पूरी लोगों का सहयोग मिलता रहा है और लोग हमारे माल से बहुत खुश हैं इस चीज़ के लिए।
अच्छा, बेड की बात आप कर रहे हैं तो वो बेड पे जो छलांग और कूद वाला बात था वो एक मा- बता दीजिए उस वक्त का।
सबसे पहला जो हमने बेड बनाया उससे पहले सिर्फ जुआरी एक इंडिया की ऐसी कंपनी थी जो यहाँ पे बेड बनाती थी और वो भी वो बीच में स्टील का फ्रेम देती थी मजबूती के लिए।
ओके। ओके।
हम पहले आदमी थे जो हमने स्टील नहीं लगाया कहीं पे भी। तो हमारे पास 20 से 25 डीलर थे वहीं पे, तो वो बोले जी आपका साइड बोर्ड ओके है, टीवी ट्रॉली तब चलती थी, ओके है, बेड नहीं चलेगा।
ओके।
तो हमने 20 के 20 आदमियों को उस बेड के ऊपर चढ़ा दिया और डांस कराया और आपको डेलिबरेटली मैंने कहा इसको हिलाओ और तोड़ो।
और वो कोई भी उस बेड का बाल भी बांका नहीं कर पाया। और वो दिन से लेके आज तक हम पीछे नहीं हटे मतलब।
और उसमें सुनते हैं कि बहुत जो है तरक्की कर गया था एल्डर, डेढ़ सौ पीस आपने बिकवा दिए।
बिल्कुल पहले पहले दिन ही जो हमारे वो 20-25 डीलर थे, वो उसी टाइम डेढ़ सौ पीस का ऑर्डर ले गए कि ऐसी चीज़ तो हमने देखी नहीं कि हम 10 बेड एक 10 बाई 10 के कमरे में रख सकते हैं। बाहर वाले को जो जब कीर्ति नगर से ले जाता था तो पहले दो बोर्ड लेके जाता था और वो बेचता था और वो तीसरा बेड महंगा बेचता था कि मैं अब दिल्ली जाऊंगा तो लेके आऊँगा। हमारे बेड की स्टॉकिंग के लिए डिब्बे हैं, डिब्बे कहीं भी रख सकता है। मजबूती उसको पूरे दिमाग में आ गई कि इसमें मजबूती में कोई कमी नहीं आएगी। तो फिर तो हमारे को, और हमारे रेट्स जो थे वो नॉर्मल कारपेंटर वाले रेट थे और उसमें सारा उसमें ये है। इस बोर्ड में कंपनियां हमारे से तो छोड़ो, कंपनी हमें पूरी गारंटी देती है कि कोई पाउडर नहीं गिरेगा, कोई दीमक नहीं निकलेगी। तो ये कंपनी का ऑर्डर है, हमारा कोई इसमें वो गारंटी नहीं है। कंपनी कहती है ये जो, और सारी हम इंडियन अच्छी कंपनीज के साथ जुड़े हुए हैं, हमने उसमें कोई हल्का काम कंपनी नहीं ली।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।